Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Saudi Arabia से बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Saudi Arabia artificial intelligence race में ना शामिल होना चाहता है, इसलिए Saudi Arabia billions of dollars यहाँ पर Investment करने वाला है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Saudi Arabia 40 billion dollar artificial intelligence पर Investment करने वाला है। और ये जो मूव है ना गाइस Saudi Arabia का, ये अपने आप में एक मास्टर स्ट्रोक है। Saudi Arabia चाहता है कि kingdom of Saudi Arabia artificial intelligence का एक ग्लोबल हब बने। दुनिया को अगर Artificial Intelligence की ज़रूरत पड़े डेवलपमेंट करने में, बनाने में, तो दुनिया Saudi Arabia को देखे तो Saudi Arabia ये चाहता है। समझते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ यहाँ पर। सऊदी का जो AI investment है ना, हम इसको कुछ इस तरह से समझ सकते हैं जैसे कि ओपन AI शायद दुनिया का सबसे फेमस AI फर्म है, उनकी टोटल वैल्यूएशन 80 बिलियन डॉलर की है। तो Saudi Arabia ने AI में उन्हीं पैसे का आधा हिस्सा Investment करने का फैसला किया है। लेकिन फिर भी अगेन ये Saudi Arabia है, यहाँ पर पैसों की कमी कब हुई थी? वल्ला हबीबी या हबीबी पैसा फेंक तमाशा देख। <clears throat> Saudi Arabia के पास PIF यानी Public Investment Fund नाम की एक नेशनल Investment कंपनी है। तो ये AI मिशन को यही PIF लीड कर रही है। ये फंड किंगडम के Investment को हैंडल भी करती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक वो दूसरे फाइनेंसर्स के साथ भी बातचीत कर रहे हैं इसको लेकर। और इस मिशन में ना सबसे चीफ कंपनी एंड्रीसन होरोविट्स है, जो एक यूएस वेंचर कैपिटल फर्म है और साथ ही Artificial Intelligence का बड़ा सपोर्टर है, इस पर काम भी करता है ये। और उनका ना एक और फाउंडर भी है, जी हाँ, इनका एक और फाउंडर भी है जिनका नाम है मार्क एंड्रीसन। इनके हिसाब से ना AI दुनिया को बचा सकती है, वेरास जो दूसरे लोग कहते हैं AI कहीं ना कहीं दुनिया को डेंजर जोन में लेके जा रही है, ये कहते हैं कि AI दुनिया को बचा भी सकती है। तो रियाद चाहता है कि एंड्रीसन होरोविट्स कंपनी Saudi Arabia में जल्द से जल्द अपना ऑफिस खोल दे। उम्मीद यह है कि फंड ट्रांसफर और ओपनिंग 2024 के सेकेंड हाफ में हो जाएगी Saudi Arabia में। लेकिन क्या इन्वेस्टर्स इस बात पर आएंगे? क्या टॉप इंजीनियर Saudi Arabia में आएंगे? PIF चीफ तो यही सोच रहे हैं क्योंकि Saudi Arabia के पास ना बहुत सारे एडवांटेज है और कंपनीज भी यहाँ आना चाहिए। वजह क्या है? इनके हिसाब से मैं कोट कर रहा हूँ, AI बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है, ठीक है, और Saudi Arabia इस मामले में global leader है। जब बात आती है फॉसिल फ्यूल एनर्जी की, रिन्यूएबल एनर्जी की, तो Saudi Arabia आपको बहुत आगे देखने को मिलेगा। और बहुत हद तक Saudi Arabia सही भी है क्योंकि AI को ना बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर की ज़रूरत होती है। कभी-कभी हज़ार चिप्स एक साथ काम करती है, जिसके चलते पावर भी बहुत ज़्यादा लगता है, जो कि ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल होता है। Data Centers को 2027 तक 50% से ज़्यादा पावर की ज़रूरत होगी और रियाद के पास बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी है, वो थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फॉसिल फ्यूल का। खैर, अगर एनवायरनमेंट के सिनेरियो से देखेंगे तो आप कुछ और ही डायरेक्शन में जाओगे, लेकिन हम उस पर बात अभी नहीं करेंगे। और दोस्तों, Saudi Arabia ने वाकई में एक बोल्ड स्टेप उठाया है किंगडम के लॉन्ग टर्म गोल के लिए। Crown prince mohammed bin salman Al Saud ने इस AI को Vision 2030 के प्लान में शामिल भी किया है और एमबीएस चाहते हैं कि वो सऊदी इकोनॉमी को Oil से डाइवर्सिफाई कर कर वेरियस सेक्टर में लगाना चाहते हैं, जैसे कि टूरिज्म और Technology जैसे सेक्टर्स में। तो दोस्तों, जाहिर सी बात है कि Saudi Arabia के पास मनी है, एनर्जी है और थोड़ा सा पॉलिसी रेगुलेशन में यहाँ फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए तो और भी ज़्यादा बेटर हो जाएगा। प्लस Saudi Arabia के पास एक यंग पॉपुलेशन है और गवर्नमेंट भी जो है प्रमोट कर रही है इस AI एजुकेशन को। और साथ ही दोस्तों, Saudi Arabia अपनी King Abdullah University of Science and Technology में एक बड़ा बदलाव लाने की कोशिश कर रहा है Artificial Intelligence को लेके। वो सऊदी सिटीजन्स को AI सेक्टर में और भी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लाना चाहता है, डेवलपमेंट करना चाहता है। और दोस्तों, ना सिर्फ यही बल्कि Saudi Arabia ने सस्टेनेबल के मामले में ना सीर कार की कंपनी भी खोली है और इसको लेकर काम भी चल रहा है, लिथियम एक्सट्रैक्ट भी किया जा रहा है ताकि Saudi Arabia इस सीर कार कंपनी को और भी ज़्यादा डेवलप कर सके। Saudi Arabia ने सीर कार कंपनी को 2030 विजन में लाया है ताकि इनकी इलेक्ट्रिसिटी कार को लोग मिडिल ईस्ट में और पूरे Saudi Arabia में इस्तेमाल कर सके। लेकिन अगर मैं India के पर्सपेक्टिव से बोलूँ तो हम कहाँ खड़े हुए हैं ये भी तो जानना ज़रूरी है ना। रिसेंटली India ने इस महीने में एक नई AI मिशन का आगाज़ किया है जिसमें प्लान यह है कि अगले पाँच साल में दस हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, जो कि अगले पाँच सालों में ना ये लगभग 1.2 बिलियन डॉलर बनता है। लेकिन अगेन ये Saudi Arabia के मुकाबले में नहीं आएगा। Saudi Arabia तो 40 बिलियन डॉलर खर्चा कर रहा है, तो कोई कंपैरिजन नहीं बनता है, ये तीन परसेंट भी कवर नहीं कर सकती प्रॉपरली। तो सीधी सीधी बात यह है कि India फाइनेंसिंग में गल्फ के साथ टक्कर नहीं दे सकता है, हमें यहाँ पर डेवलपमेंट लाने की ज़रूरत है। इसलिए India अब AI टैलेंट और मार्केट पावर जैसे सेक्टर में अपॉर्चुनिटी बना रहा है और मौजूदा AI प्लेयर्स के साथ अपनी पार्टनरशिप का ऑप्शन भी एक्सप्लोर कर रहा है। इंडियन गवर्नमेंट दस हज़ार जीपीयू को खरीदना चाहती है। जीपीयू का मतलब ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जो Artificial Intelligence के बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। प्लान यह है कि गवर्नमेंट जीपीयू को परचेस कर कर इंडियन AI फर्म्स को अवेलेबल कराएगी। और क्योंकि हम देख सकते हैं कि सेमीकंडक्टर जीपीयू की कितनी शॉर्टेज बढ़ रही है ये हम सबको पता है। अगर दुनिया में ये नहीं रहेंगे तो काम कैसा होगा, हम कैसे सीखेंगे। लेकिन ये जीपीयूज कहाँ से आएंगे तो देखिए ये Nvidia से आने वाले हैं। Nvidia के फाउंडर ने कहा है कि अगर, अगर India AI के लिए जीपीयू खरीद रहा है तो Nvidia बहुत अच्छी AI जीपीयूज बनाता है। तो जब आप वापस जाएंगे तो प्लीज़ ये बात स्प्रेड कर देना, अगर किसी को जीपीयू चाहिए तो हम अवेलेबल है और हम इसमें काफ़ी इंटरेस्टेड है। यानी कि Nvidia ने साफ-साफ कह दिया है कि अगर India आपको ज़रूरत है तो हम आगे बढ़कर आपको बढ़ चढ़कर मदद करेंगे। देखिए India ऐसा कर कर ना देश में AI की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहा है, कमी को पूरी कर रहा है। हालांकि हमारे पास बजट थोड़ा सा कम है, लेकिन हम अगेन कर सकते हैं। ISRO is the best example. ISRO से इंस्पिरेशन लेकर यहाँ पर AI सेक्टर में भी इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, डेवलपमेंट भी कर सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ India के जो कनेक्शंस है ना, वो ये डील के बाद और भी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं। Nvidia हमारी और भी ज़्यादा मदद कर सकता है AI सेक्टर में कनेक्शंस को इंट्रोड्यूस करने के लिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ, याद रखिए Nvidia इस मामले में ना 80% AI चिप्स मार्केट को होल्ड करता है। इनकी होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। इनफैक्ट गूगल, अमेजॉन, मेटा, टेस्ला, माइक्रोसॉफ्ट जैसे बड़े बड़े कंपनीज Nvidia से AI चिप्स और ग्राफिक्स को परचेस करते हैं, तो इन्हें इतना भरोसा है Nvidia पर। इस हफ्ते Nvidia ने एक और नया प्रोडक्ट अनवील किया है, Blackwell B200 chip. उनका जो पुराना AI चिप है हॉपर, हॉपर ने दुनिया को बदल दिया था, लेकिन अब इसको रिप्लेस कर दिया जा चुका है। अब इसकी जगह पर ये ब्लैकवेल AI चिप आया है। द ब्लैकवेल ये 30 टाइम फास्टर है हॉपर से। एक्सपर्ट्स के मुताबिक ब्लैकवेल Nvidia की टॉप पोजीशन को मार्केट में रखने वाला है, इसमें ये मदद करेगा और इंडियन कंपनीज भी इसमें अब खरीद रही है। ये चिप अक्टूबर तक मिलने की एक्सपेक्टेशंस है। तो मेरा पॉइंट यहाँ पर बहुत सिंपल है, अमेरिकन फर्म्स को पहले से ही एक लीड है और गल्फ स्टेट के पास एंडलेस फंड है, इसलिए AI race में पीछे रहना आसान है। India को जल्द से जल्द कैच अप करने के लिए कुछ रेडिकल डिसीजन लेना होगा और ये सोर्सेज के हिसाब से मैं ये कह रहा हूँ। तो अगर इसके रिलेटेड आपके व्यूज़ क्या है मुझे कमेंट करें, मैं उन्हें हार्ट दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.